Hi I am TP Singh from Gurunanak Properties में आपका स्वागत है। आज <clears throat> sector 34 Jannat का शूट है ई वन ई टू जिसको हम जन्नत कहते हैं। क्यों कहते हैं? मैंने आपको पहले ही बताया था, कई लोग सोचते हैं कि मैंने Rohini छोड़ दिया। मैंने Rohini नहीं छोड़ा, मैंने दुनिया को पकड़ लिया, पर Rohini को छोड़ा नहीं। दुनिया को पकड़ने का मतलब मेरे पास इस समय 300 प्रोजेक्ट्स पे काम चल रहा है। इसमें दुबई की प्रॉपर्टीज़ भी हम सेल करना चाह रहे हैं। दुबई में आ, बहुत अच्छा रेंटल इनकम मिलती है। तो अगर मैं आपको नॉलेज दे रहा हूँ और बिजनेस भी गेन कर रहा हूँ तो इसमें कोई बुराई नहीं है। आ, कोई उम्र नहीं होती काम करने की, कोई एज नहीं होती। अगर आप मेहनत करते हैं तो आप किसी भी उम्र में एक अच्छा काम कर सकते हैं। मैंने अपनी थोड़ी सी मतलब थोड़ी से दो तीन साल में काफ़ी बड़ा नेटवर्क बनाया और आज आपको दुबई तक की नॉलेज देने जा रहा हूँ। अभी हमारा दुबई का फेस्ट भी है फोर्थ ऑफ नेक्स्ट मंथ को, तो आप आ सकते हैं फोर्थ ऑफ नेक्स्ट मंथ को दुबई फेस्ट है, जिसमें कि हम ये लोगों को बताएंगे कि दुबई की प्रॉपर्टीज़ भी आप ले सकते हैं, क्योंकि दुबई में रेंटल इनकम बहुत अच्छी है। अगर एक करोड़ लगाओगे तो एक लाख रेंट मिलेगा, यहाँ एक करोड़ लगाने पे सिर्फ पच्चीस से तीस हज़ार रेंट मिलेगा। तो उसकी नॉलेज भी देने जा रहा हूँ। शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट की तो मैं देता रहता हूँ आपको, शॉर्ट टर्म गेम। अभी मंत्रा सीरीज में भी मैं आपको बता रहा हूँ, मैंने मंत्रा सीरीज में सारी रेटिंग भी बताई है सेक्टर वाइज। अब मैं आपको आज चौंतीस सेक्टर Jannat के प्लॉट्स का शूट है मेनली, बट मैं आपको बता दूं पहले आज जो मैं रूटीन से बताता हूँ, प्लॉट्स में बहुत ज़्यादा फ्रॉड्स भी होते हैं, इसलिए जब भी प्लॉट लो सबसे पहले आपके पेपर्स चेक जरूर करो। ये मैंने काफ़ी हर बार बता देता हूँ ताकि फ्रॉड से बचे कोई। नया जो सब्सक्राइबर होता है, जो नया वीडियो देख रहा है, वो बच जाए किसी तरह फ्रॉड से। तो इसमें सबसे पहले अलॉटमेंट लेटर होती है, साइट पोजीशन लेटर होता है, पोजीशन लेटर होता है, ये सब पेपर्स चेक करने हैं। लीज के पेपर्स होते हैं, नक्शा होता है, उसके बाद लीज कट होती है, फिर फ्री होल्ड प्लॉट होता है और एक बैंक स्टेटमेंट होती है और एफडीआर की कॉपी होती है। ये सब चीज़ें चेक करा करो। और उसके बाद प्लॉट जब लो तो सिर्फ पचास हज़ार रुपये टोकन मनी दे के ही प्लॉट लो, उससे ज़्यादा अमाउंट कभी मत दो। जिस दिन आखिरी रजिस्ट्री वाला दे दे आ जाता है, फिर बयाना कर दो पाँच लाख, उसमें ऑनर की मीटिंग हो ना हो, आप बयाना डीलर को दे सकते हैं, कोई इशू नहीं है। बट लास्ट डे जब आखिरी जिस दिन प्लॉट की रजिस्ट्री है उससे एक दिन पहले उसको सारा डेल्टा अमाउंट दे दो, मतलब cash जो रिजर्व्स हैं एक दिन पहले ले दे के फाइल ले लो और अगले दिन आरटीजीएस करके उसके नाम करा, अपने नाम करा लो उससे प्लॉट। तो इसलिए यही मेथड है जो कि लोगों को नहीं पता होता, तो बी केयरफुल अबाउट दिस, अपने मेथड्स को ध्यान रखा करो। और 34 की बात करें तो 34 सेक्टर Jannat है। यहाँ पे एक साल में रेट को एक डेढ़ साल में डबल किया मैंने रेट, बट अब this is the saturation point. पर ये गलती मत करना कि प्लॉट मत खरीदो, प्लॉट खरीदना चालू रखो आप। सैचुरेशन का मतलब ये नहीं है कि आप प्लॉट ना खरीदो, जड़ से मकान ना बनाओ, जड़ से मकान बनाओ अपना, बट ये सोच के बनाओ कि हर साल पैसा डबल नहीं होगा। जैसे अपने घर को अगर जब आप घर की ज़मीन खरीदते हैं तो ये सोच के नहीं खरीदते कि हर साल डबल होगा, नहीं तो कोई घर में ही ना रहे, सब किराए के घर में रहे और पैसे को बैंक में डाल के रखे, ऐसा नहीं होता। अपना घर एक बनाना बहुत ज़रूरी है। सो चाहे वो चार साल बाद डेवलप करे चौंतीस सेक्टर, जिस दिन कंस्ट्रक्शन कर दोगे उस दिन तीन गुना कर दूंगा पैसे को, चाहे कल कर दो तो कल कर दूंगा, पाँच साल बाद करोगे तो पाँच साल बाद तीन गुना होंगे, चार साल बाद करोगे तो चार साल, दस साल बाद करोगे तो दस साल बाद होंगे। पर थर्टी फोर में प्लॉट लेना बंद मत करो। ये मैं नहीं कह रहा कि प्लॉट मत लो, प्लॉट तो लो, बट ये सोच के लो कि हर साल डबल नहीं होगा पैसा। मैं आपको एक और बात बता दूं कि सबसे अच्छा sector thirty four A one A two, A one A two A three A four, फिर उसके बाद सेकंड नंबर पे सी ब्लॉक भी आता है। पर आज उनतीस में पैसा बढ़ना है, उनतीस में तो प्लॉट ले लो तो वहाँ पैसा इसलिए बढ़ रहा है क्योंकि बढ़ेगा, क्योंकि वहाँ पे कॉलोनी सॉरी घर बनने शुरू हो गया है। जहाँ कंस्ट्रक्शन शुरू होती है वहाँ पे पैसा बढ़ता है। वहाँ पे आज भी आप जल्दी परचेजिंग पैसा है तो उनतीस में लेके अपना घर बना के रहो, बाउंड्री भी कराओ दीदी को बोल के, और थर्टी फोर में प्लॉट लेके पाँच साल तक भूल जाओ, उसके बाद आपका पैसा तीन गुना होना है। तो जिनका बजट कम है वो थर्टी फोर पे जाके प्लॉट लेके पाँच साल भूल जाएं, जिनका बजट ज़्यादा है वो उनतीस में आ जाए, उनतीस में अपना पैसे को लगा के घर बनाओ सीधा, और घर के फ्लोर बेचो। मैं फ्लोर भी बेच रहा हूँ उनतीस के। तो मैं आज आपको सारे नंबर्स शेयर करने जा रहा हूँ जो थर्टी फोर में हमारे पास नए प्लॉट्स आए हैं। एक आया थर्टी फोर ए वन का eleven eighty two number forty five point fifty, क्योंकि ऑफिस शूट है आज स्पेशली प्लॉट्स के लिए, डीडीए के लिए। थर्टी फोर ए वन का fourteen thirty three number forty five point fifty का, थर्टी फोर ए वन का thirteen forty four number forty six lakh का, थर्टी फोर ए वन का seventeen seventy one number sixty five lakh का नौ बाई नौ का कोना। उसके बाद थर्टी फोर ए वन का fifteen fifty four number ninety five lakh का बहुत ही प्यारा प्लॉट बारह बाई नौ का कोना। थर्टी फोर ए वन का टू वन थ्री सिक्स कोना थर्टी टू मीटर का अपना ही खुद का प्लॉट है, अपने दोस्त का प्लॉट है, नाइन्टी की डिमांड है, थर्टी वन जुलाई की पेमेंट है। बारह मीटर रोड पे एक बहुत बढ़िया प्लॉट थर्टी फोर ए वन का fourteen ninety two number fifty three lakh का बारह मीटर रोड पे, और थर्टी फोर ए वन का फिफ्टीन ट्वेंटी सेवन एक बहुत बढ़िया पार्क फेसिंग प्लॉट आया, लाइन है फिफ्टीन ट्वेंटी सेवन वाली लाइन, पार्क फेसिंग प्लॉट, ये आपका फिफ्टी एट पॉइंट फिफ्टी का आया।
2018 वाली लाइन में एक पार्क फेसिंग प्लॉट और आया चौंतीस ए वन में 53 lakh का और चौंतीस ए वन के 1984 वाली लाइन में एक और प्लॉट आया पार्क फेसिंग 53.50 का। एक ऑफ़िस लोकेशन का प्लॉट आया हमारे पास 34 ए वन का 2203 88 lakh का बिल्कुल मेन रोड का प्लॉट है 30 मीटर फेसिंग है। अगर आप ऑफ़िस भी बना लेते हैं तो भी नुकसान नहीं होगा, हमेशा फ़ायदे में जाओगे। उसके बाद 2005 नंबर 48 lakh का 34 ए वन का। उसके बाद 1629 नंबर हमारे ही किसी फ्रेंड का प्लॉट है और या मेरे किसी ग्राहक का प्लॉट है मतलब किसी को बेचा था मैंने, साढ़े छियालीस लाख का आप ले सकते हैं। और अब कोशिश करो कि रेट स्टेबल है और कम, जितना कम से कम रेट पे ले सकते हो प्लॉट उतने कम से कम रेट पे लो। और आने वाले टाइम में यूईआर के बाद चार पाँच लाख का झटका लगेगा, जिनको पैसे को हर साल दो गुना कर रहे हैं तो क्विट कर लो। जिसको अपना घर बना के रखना है वो रख लो अब। इलेवन फिफ्टी एट नंबर चौंतीस वन का fifty two lakh sorry forty six point fifty और उसके बाद एक प्लॉट है 1912 नंबर 65 lakh का साढ़े तीन महीने के टाइम पे। और एक कोना है हमारे पास 34 सी वन का 1837 56 lakh का। सॉरी 1837 12 मीटर रोड पे 56 का। तो इन दिस वे आज का स्पेशल शूट हमारा Jannat के ऊपर था 34 के ऊपर था। आ, मैं अब आपको live शूट्स दिखाने जा रहा हूँ thirty C one C two एक दो दिनों में। वेट फॉर दिस लगातार हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करा करो। <coughs> और मुझे पता है Rohini के लोग ही वही है वीडियो लिखते हैं तो इसमें ज़रूर लिख दो। Thanks for watching.